अमन चैन जहाँ मिलता है वो विश्व में सबसे प्यारा है, जिसकी पहचान वीरता वो भारत देश हमारा है। पिचहत्तरवें स्वातंत्र्य दिवस की आप सबको बहुत बहुत बधाई। चलिए फ्रेंड्स, आज यहाँ पे हम tricolour dhokla बनाएंगे, वो भी हम बिना कलर के बनाएंगे। तो चलिए इसका हम प्रोसेस देखते हैं। बहुत इजी है बनाना। यहाँ पे मैंने एक कप सूजी ले ली है, ये मोटी वाली सूजी लेनी है हमें, और एक कप दही लिया है। तो पहले हम दही को अच्छे से फेंट लेंगे। इसके अंदर बिल्कुल गांठें या लम्ब्स नहीं होने चाहिए, नहीं तो ढोकला जब स्टीम होता है तो वो गांठें दिखती है। अब यहाँ पे हमने जो सूजी ली है वो एक कप सूजी हम इस दही में ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। मेजरमेंट के लिए ज़रूरी नहीं है कप होना, आप घर की कोई कटोरी भी ले सकते हैं। इसे हम मिक्स करके, अ, दस पंद्रह मिनट के लिए साइड में छोड़ देंगे ढक्कन लगाकर, और हम दूसरी तैयारी करेंगे। तो इसके लिए अब मैंने यहाँ पे केक टिन ले लिया है। आप चाहें तो कोई भी घर की थाली या प्लेट में भी इसे स्टीम कर सकते हैं। इसे हमें ऑयल से ग्रीस कर देना है साइड्स में और नीचे की तरफ। और एक हम पैन रखेंगे जिसके अंदर पानी डालेंगे। ये हम ग्रीन कलर के लिए, अ, पालक को हम ब्लांच कर रहे हैं, क्योंकि अब बारिश है तो पालक थोड़ा सा, अ, कभी-कभी अच्छा नहीं आता है, तो हमेशा ब्लांच करके यूज़ करें। तो दो मिनट के लिए मैंने गर्म पानी में डाल के इसे आइस के पानी में डाल दिया है, जिससे कि इसका जो हरा कलर है वो बरकरार रहे। अब हम इसे ग्राइंड कर देंगे। तो ग्राइंड करते वक्त इसके अंदर वन फोर्थ टीस्पून मैंने शुगर डाली है और थोड़ा सा आइस डाला है। शुगर डालने से भी पालक हरा रहता है। तो इस तरीके से एकदम फाइन पेस्ट ग्राइंड करनी है। अब हम गाजर की प्यूरी बनाएंगे। मैंने यहाँ एक गाजर ले ली है, थोड़ा सा पानी और वन फोर्थ टीस्पून की जितनी शुगर इसमें डाल दी है और इसको भी मैं फाइन पेस्ट कर दूंगी। अब यहाँ पे दस मिनट के बाद सूजी है वो फूल गई है, तो इसे हम, अ, थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, क्योंकि एक हम वाइट कलर बनाएंगे, एक ग्रीन और एक ऑरेंज। तो इस तरीके से इक्वल पार्ट्स में हमें batter को डिवाइड कर देना है। एक पार्ट के अंदर हम ऑरेंज वाला जो हमारा गाजर की प्यूरी है वो डालेंगे और मिक्स कर देंगे। एकदम से नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा डालें और फिर कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करते हुए आप प्यूरी ऐड करते जाएं। एकदम से ऐड करेंगे तो batter पतला हो जाएगा। तो इस तरीके से अभी एक गाजर की प्यूरी इसके अंदर चली गई है सब, तो मैं सारी ऐड कर रही हूँ यहाँ पे।
और इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे और फिर इसके अंदर हम नमक डाल देंगे और वन फोर्थ टीस्पून के जितना Baking soda डाल देंगे और इसे एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। और फिर हमने जो टीन बनाया था, ग्रीस किया था ऑयल से, उसमें ये batter डाल देंगे और इसे इवनली स्प्रेड कर देंगे। फ्रेंड्स, ये वाले ढोकले ना टेस्ट में बहुत अच्छे लगते हैं और इस तरीके से बनाने से सब्ज़ी भी चली जाती है ढोकले के साथ में पेट में। तो आप बच्चों को इस तरीके से बना के दे सकते हैं। अब ये मैंने यहाँ स्टीमर गरम होने रख दिया था, तो पानी गरम हो गया है, तब हमें इसे उसके अंदर रख के 10 मिनट के लिए स्टीम कर देना है। और अब तब तक हम अब वाइट वाला batter बनाएंगे। तो वाइट वाले batter के लिए हमें सिर्फ इसके अंदर पानी डालना है थोड़ा और इसे हिलाना है। इसकी भी हमें सेम कंसिस्टेंसी रखनी है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करें, एकदम पानी ऐड ना करें। यहाँ पे चार से पाँच टीस्पून के जितना पानी मुझे लग गया था। पानी आपके सूजी की कंसिस्टेंसी पे डिपेंड करता है। अब यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है और सोडा हम बनाते वक्त इसको जब पोर करेंगे तब हम डालेंगे। अब इसके अंदर थोड़ी सी शक्कर डाल दी है मैंने वन फोर्थ टीस्पून के जितनी, और 10 मिनट के बाद ये ऑरेंज वाला ढोकला रेडी है हमारा। तो अब हम इसके अंदर Baking soda डाल देंगे। पहले इसलिए नहीं डाला क्योंकि Baking soda का जो पावर है वो कम हो जाता है। तो जब आप इसको टिन में डालने वाले हों तब Baking soda डालें। और अब इस वाइट वाले batter को ऑरेंज वाले batter के ऊपर डाल दें और उसे स्प्रेड कर दें। ये गर्म होता है तभी हम इसे एक टिन को निकाल के अच्छे से स्प्रेड करके इसको फिर से हमें स्टीम होने के लिए रखना है। दो तीन बार इस तरीके से टैप कर दें और अब ये फिर से उसी स्टीमर के अंदर आप रख के 10 मिनट के लिए इसे स्टीम कर दें ढक्कन लगाकर। अब जब तक वो वाला स्टीम हो रहा है तब हम ग्रीन वाला भी बना देंगे। तो वो जो थर्ड पार्ट वाला batter था वो मैंने ले लिया है और इसके अंदर जो हमने पालक की puree बनाई थी वो डाल देनी है। पालक की puree भी हमें थोड़ी-थोड़ी ऐड करनी है, एकदम से ना डालें क्योंकि नहीं तो सूजी का जो batter है वो पतला हो जाएगा। तो इस तरीके से आप डाल के इसे हिला लें अच्छे से और फिर नमक डाल दें स्वाद के अनुसार और Baking soda डाल दें। अब हमारा जब भी ये स्टीम होने वाला होता है तब उसके तीन चार मिनट पहले ये आप करें, पहले करके ना रख दें, उससे सोडा का रिएक्शन कम होगा तो ढोकला फूलेगा नहीं। अब ये यहाँ पे वाइट ढोकला भी हो गया है तो मैं निकाल के इसके ऊपर ग्रीन वाला स्प्रेड कर दूँगी, पालक वाला batter.
और इसके ऊपर डाल के हमें स्पून से इसे लेवल कर देना है। इस तरीके से आप हल्के हल्के हाथों से इसे स्प्रेड कर दें ताकि ये अच्छे से लेवल हो जाए और आपस में तीनों ढोकले हैं वो चिपक जाए। तो इस तरीके से आपको लेवल कर देना है और इसे भी एक या दो बार टैप कर दें इस तरीके से। ये गरम है तो आसान, आराम से करें। तो अब यहाँ पे स्टीमर में रख दिया है और इसे 10 मिनट के लिए मैं स्टीम कर दूँगी। और अब हम इसके बघार की तैयारी करेंगे। तो एक छोटे से पैन में हमें ऑयल डालना है और थोड़ा सा जीरा डालना है। जब ऑयल गर्म हो जाए थोड़ी राई डालनी है, थोड़े से तिल डाल देने हैं और यहाँ पे कड़ी पत्ता और हरी मिर्च डालनी है। आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च डालें। मैंने यहाँ पे दो डाली है, स्लिट करके डालें, नहीं तो बाहर उड़ेगी। तो अब यहाँ पे ढोकला भी स्टीम हो गया। मैं स्क्रूअर डाल के इस तरीके से चेक करूँगी। स्क्रूअर जो है वो क्लीन निकला है, इसका मतलब कि ढोकला रेडी है। अब नाइफ़ डाल के देखिए, आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं अगर आपके पास स्क्रूअर नहीं है तो। इसे अब मैंने निकाल दिया था स्टीमर में से और ठंडा कर दूँगी। पूरी तरीके से ठंडा हो जाए ये, तब इसकी साइड्स पहले छुड़ा लें इस तरीके से, और उसके बाद में आप इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर लें। आप चाहें तो इसे डायमंड पीसेस में भी कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से पूरा ठंडा हो जाए तब आपको इसे कट करना है। अगर आप पहले कट करेंगे तो वो शेप में नहीं निकलेगा और नीचे से टूट जाएगा। आप चाहें तो इसे थाली में भी स्टीम कर सकते हैं। तो देखिए ये कितना बढ़िया अच्छे से निकल गया है एकदम। और इस तरीके से आप एक एक ढोकला निकाल दें और प्लेट में सर्व करें इसको। और सर्व करने के बाद जो हमने बघार बनाया था वो हम इसके ऊपर डालेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैं ढोकला निकाल दिए हैं सारे पीसेस एक एक करके और फिर इसे सर्व कर दूँगी। आप चाहें तो पूरा निकाल के भी इसे आप कट करके फिर सर्व कर सकते हैं। तो इसके ऊपर हम बघार डाल देंगे। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारा tricolour dhokla. इस पिचहत्तरवें स्वतंत्र दिवस पर आप इसे एंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और सब्सक्राइब बटन के पास ही जो बेल आइकन का बटन है उसे क्लिक करें ताकि मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको तुरंत ही मिले। Thank you, take care, good bye.